स्टूडेंट्स, तो अभी मैं डिस्कस कर रहा हूँ मैग्नेटिज्म एंड Matter, राइट। तो इसमें प्रीवियस क्लिप में मैंने डिस्कस किया था आपका ये डेल्टा के बारे में, तो इस पे तो डिस्कशन हुआ था। थोड़ा हम लोग बात करते हैं मैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है। तो खास करके ये तो आपका जेईई मेंस और नीट का टॉपिक है, आ, और इसमें ये तो थोड़ा थ्योरेटिकल टाइप का टॉपिक है, लेकिन इसमें क्या होता है कि एक दो क्वेश्चंस आ जाते हैं तो डायरेक्ट मतलब कि लेस टाइम में सॉल्व हो जाता है और डायरेक्ट प्रॉब्लम्स जैसा रहता है। और एंट्रेंस वाइज नीट और जेई वाइज एक एक, अ, क्वेश्चंस का वैल्यू है, तो उसके हिसाब से हम देखें तो मैग्नेटिक मटेरियल की बात हो रही है, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक मटेरियल में कुछ, अ, टर्मिनोलॉजीज है, अ, वो डिस्कशन करना होता है। फिर आपका मटेरियल्स को हम लोग डिवाइड करते हैं पैरा, डाया एंड फेरो, ये इनका थ्री टाइप्स है, इनका कॉम्परेटिव स्टडी किया जाता है, उस पर भी प्रॉब्लम्स होते हैं। तो कुछ कुछ टर्मिनोलॉजी है जो कि मैं डिस्कस कर रहा हूँ। अ, जैसे ये मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, ठीक है। तो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी अगर मैं बात करूँ, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, राइट, तो आप देखो इसको डिनोट करते हो म्यू से, और ऑलरेडी आप ऐसा इसके पहले ऐसा नहीं कि फर्स्ट टाइम देख रहे हो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, ये आप एक्वेंटेड हो, लेकिन हम लोग इसको मटेरियल के कॉन्टेक्स्ट में कर रहे हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आपका ये सोलेनॉइड है, राइट, ये लॉन्ग सोलेनॉइड है, ठीक है। तो करंट आई है, एन क्या है आपका number of turns per unit length, मतलब मीटर इनवर्स, और इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कुछ ऐसा अलोंग द एक्सिस होता है, ठीक है ना। और ये बी इज इक्वल टू अंदर में यहाँ पर mu naught N I, right, या मतलब कोई मान लीजिए कि ये एयर है तो अगर कोई अदर मीडियम है तो म्यू एन आई, ठीक है। तो mu is equal to B by N I, तो ऐसा देखें तो टेस्ला, अ, आई का एम्पियर मीटर इनवर्स, तो ये म्यू का यूनिट हो रहा है आपका टेस्ला पर, अ, मीट, मतलब मीटर इनवर्स, मतलब टेस्ला मीटर एम्पियर इनवर्स। तो ये एक्चुअली ऐसा देखा जाए तो मैथमेटिकली, ठीक है ना, कि आपको इस तरीके से। लेकिन अब मैं इसको मटेरियल के कॉन्टेक्स्ट में डिफाइन करना चाह रहा हूँ। एक्चुअली एक दो टर्म और भी मैं डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है ना। जैसे ये सोलेनॉइड है ना, ये सोलेनॉइड है, तो इसका स्ट्रेंथ को, मतलब ये कौन अच्छा सोलेनॉइड है, मतलब अगर इसके अंदर हम कोई मटेरियल रखेंगे तो ये सोलेनॉइड कितने अच्छे तरीके से उसको मैग्नेटाइज करेगा, ठीक है। एक्चुअली ये इसको magnetising field, magnetising, magnetising field हम लोग बोलते हैं और डिनोट करते हैं वेक्टर एच से, ठीक है।
और ये जो एच का जो फॉर्मूला होता है ये होता है बी बाई म्यू नॉट। मतलब अभी हम लोग इसके अंदर कुछ नहीं रख रहे हैं, अभी मैं मटेरियल के कॉन्टेक्स्ट में बात, इसका ये प्योरली सोलनॉइड के लिए हम लोग डिफाइन करते हैं, मैग्नेटाइजिंग फील्ड के लिए डिफाइन करते हैं एच। तो यहाँ ये सोलनॉइड के चलते आपका बी कितना डेवलप हो रहा है और उसको म्यू नॉट से डिवाइड करेंगे। म्यू नॉट क्या हुआ, magnetic, uh, permeability, permeability of the free space. तो बोलो म्यू नॉट एन आई और बाई म्यू नॉट, तो कट गया, तो एन आई, तो एच का फॉर्मूला क्या हो गया, एन आई, मतलब एम्पियर मीटर इनवर्स, राइट। तो ये हुआ मैग्नेटाइजिंग फील्ड, एच, एच क्या हुआ, मैग्नेटाइजिंग फील्ड। तो ये मटेरियल के कॉन्टेक्स्ट में नहीं डिफाइन होता है, ये कोई डिवाइस का कंस्ट्रक्शन मतलब वायर का सोलनॉइड वायर, उसके लिए मैग्नेटाइजिंग फील्ड होता है। तो ये ampere per metre, ampere per metre इसका ये होता है, ठीक है। और इसमें जो तुम्हारा जैसे अब म्यू डिफाइन करना है, तो अभी तो अगर म्यू डिफाइन करना है तो आप कोई सोलनॉइड लो और इसमें I N और कोई मटेरियल रख दो, कुछ इसमें आप कोई मटेरियल रख दो। तो अब इसके अंदर में जो total B M and H ये जो होता है ना, इसको हम लोग म्यू बोलते हैं। बी एम मतलब टोटल मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, total magnetic field inside material, right, inside material and by magnetizing field and divided by magnetizing field. समझ में आ रही है बात? तो ये आपका म्यू का फार्मूला हो गया। और आप देख लो म्यू टोटल मैग्नेटाइजिंग फील्ड एक तरह का ये तो मैग्नेटिक फील्ड है, तो टेस्ला, और मैग्नेटाइजिंग फील्ड क्या होता है, एम्पियर मीटर इनवर्स, ठीक है। तो म्यू जो होगा टेस्ला, अ, मीटर पर एम्पियर। तो अगर कोई आपको तुरंत ऐसा मतलब जैसे कि बायोट सेफर्ट लॉ होता है, D B is equal to mu naught, uh, four pi, uh, I D L, uh, sine theta by R square. तो ये म्यू जो है अब आपके दिमाग में सेट हो गया कि ये टेस्ला, एम्पियर पर मीटर है और कुछ नहीं है। म्यू जो है ये बी बाई एच है, तो ये थोड़ा सा इसे फील आ जाता है, ठीक है। और बाकी मतलब ये काफ़ी फंडामेंटल कोर चीज़ मैं डिस्कस कर रहा था, खास करके जब एक, अ, बायोट सेफर्ट लॉ में भी हम लोग ने इसका डिस्कशन किया है, तो पहले के कॉन्टेक्स्ट में म्यू कैसे डिफाइन कर रहे हैं और मटेरियल के कॉन्टेक्स्ट में कैसे डिफाइन कर रहे हैं। उसी तरह से म्यू आर होता है, म्यू बाई म्यू नॉट होता है, तो ये तो खैर रिलेटिव, अ, परमिएबिलिटी है, ठीक है ना, रिलेटिव परमिएबिलिटी। और एक होता है वेक्टर एम, मतलब ये हो गया इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, या वेक्टर आई भी बोलते हैं, इंटेंसिटी, Intensity of magnetization, right, of magnetization. तो ये जो होता है ये मटेरियल, जैसे कि कोई सोलनॉइड है और उसमें तुम ये मटेरियल रख रहे हो, तो इसमें टोटल मतलब I is equal to M by V होता है, या बोले तो total magnetic dipole moment, total, ठीक है, total magnetic dipole moment, right, उसमें जो इंड्यूस्ड होता है, एंड डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, ठीक है। तो ये हुआ तुम्हारा। तो I is equal to ampere metre square होता है इसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट का, और ये मीटर क्यूब, तो एम्पियर पर मीटर। तो देखना डायमेंशन वाइज देखे तो ये एच की तरह ही है, एच हो गया तुम्हारा उसके कॉन्टेक्स्ट में, अरे अपना जो वायर वायर वगैरह का वायर सोलनॉइड के कॉन्टेक्स्ट में, और ये आई जो होता है गटिंग। और अब इसमें देखना कोई भी अगर एच बढ़ाओगे ना तो आई भी बढ़ेगा, ठीक है, एच बढ़ाओगे तो आई भी बढ़ेगा, राइट। तो ये ध्यान देना कि अगर आप या I directly proportional to H, अगर एच बढ़ाते हो तो आई बढ़ता है, या एच घटाते हो तो घटता है। मतलब कोई भी मटेरियल में आई जो होगा, आई बाई एच जो होता है कांस्टेंट होता है, ठीक है। ये काई, इसको हम लोग Magnetic Susceptibility, Magnetic Susceptibility बोलते हैं, ठीक है। और ये आपको कांस्टेंट होता है, और ये मटेरियल एंड टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। देखना इसमें एक क्यूरीज लॉ आता है, और कुछ काई जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होता है, अगर ये बढ़ेगा तो घटेगा। मतलब आपका काई अगर अच्छा है तो मतलब कि वो क्या है, डिग्री ऑफ द मैग्नेटाइजेशंस, मतलब even small H more I, even more small H more I, तो बेस्ट काई हो गया, ठीक है ना। तो यह कॉन्सेप्ट है। और एक mu R is equal to one plus chi, ये रिलेशनशिप होता है। इसका कोई यूनिट नहीं होता, इसका भी कोई यूनिट नहीं होता, आई बाई एच है। ये तुम्हारा एम्पियर पर मीटर, ये भी एम्पियर पर मीटर। तो ये सब छोटे-छोटे चीज़ हैं, लेकिन माइंड में रहना चाहिए और विजुलाइज होना चाहिए कि वो है क्या चीज़ एक्चुअली, यानी कि केवल मैथमेटिकल टाइप से ऐसे याद कर रहे हो वैसे नहीं होने वाला है, ठीक है। तो इस पर थोड़ा सा अच्छे से प्रैक्टिस अगर करते हो आप लोग ना, तो इसमें से एक दो प्रॉब्लम्स मिल जाएंगे जो डायरेक्टली। एक आपका ये भी है, आपका बी और एच में कर्व आता है और उसमें आपका हिस्ट्रेसिस लूप आता है, वो भी मैं कभी डिस्कस कर दूंगा, ठीक है ना। अभी फ़िलहाल वही टेस्ट सीरीज के लिए फोकस कर रहे हैं। और अगला जो चैप्टर्स है वो thermal properties of Matter, temperature, अपना ये एक्सपेंशंस वगैरह, ये सब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो हम लोग स्मूथली जा रहे हैं और I hope कि हमारा ये अब कंटिन्यूएशंस डेवलप हो रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी आप धीरे-धीरे एकदम बिल्कुल अपने को स्ट्रेंथन कर लो आप, और गुड मार्क्स, अ, जो गेन करने का आप एबिलिटी डेवलप करो और ये हैबिट में लाओ, राइट, रेगुलर हैबिट में। ओके।